भजन सहिदा 89 अध्धाई 30 से 37 तक यदि उसके वन्ष के लोग मेरी विवस्था को छोड़े और मेरे नियमों के अनुसार न चले यदि वे मेरे विदियों का उलंगन करे और मेरी आग्याओं को न माने तो मैं उनके अपरात का दंड सोंटे से और उनके अधरम का दंड कोडो से दूंगा परन्तु मैं अपनी करुणा उस पर से न हटाऊंगा और न सचाई त्याग कर जूटा टहरूंगा मैं अपनी वाचा न तोड़ूंगा और जो मेरे मुझ से निकल चुका है उसे न बदलूंगा एक बार मैं अपनी पवित्रता की शपत खा चुका हूं मैं पर्मा के समान और आकाश मंडल के विश्वासयोग्य साक्षी के समान सदा बना रहेगा रोमियो 11 अध्याई 33 से 36 तक आहा परमेश्वर का धन और बुद्धी और ज्यान क्या ही गंबीर है उसके विचार कैसे अताह और उसके मार्ग कैसे अगम है प्रभु की बुद्धी को किसने जाना या उसका मंत्री कौन हुआ या किसने पहले उसे कुछ दिया है जिसका बदला उसे दिया जाए क्योंकि उसी की और से और उसी के द्वारा और उसी के लिए सब कुछ है उसकी महिमा युगान युग होती रहे आमिन रोमियो 12 अध्याई 1 से 21 तक इसलिए हे भाईयो मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरंड दला कर विंती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलीदान करके चड़ाओ यही तुमारी आत्मिक सेवा है इस संसार के सद्रशन बनो परंतो तुमारे मन के नए हो जाने से तुमारा चाल चलन भी बदलता जाए जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो क्योंकि मैं उस अनुग्र के कारण जो मुझको मिला है तुम मैंसे हरेक से कहता हूँ कि जैसा समझना चाहिए उससे बढ़कर कोई भी अपने आपको न समझे पर जैसा परमेश्वर ने हरेक को विश्वास परिमान के अनुसार बांट दिया है वैसा ही सुबुधि के साथ अपने को समझे क्योंकि जैसे हमारी एक देह में बहुत से अंग है और सब अंगों का एक ही सा काम नहीं वैसा ही हम ज तो जिसको भविश्वानी का दान मिला हो वह विश्वास के परिमान के अनुसार भविश्वानी करे यदि सेवा करने का दान मिला हो तो सेवा में लगा रहे यदि कोई सिखाने वाला हो तो सिखाने में लगा रहे जो उपदेशक हो वह उपदेश देने में लगा रहे दान ब्रभु की सेवा करते रहो स्राप न दो, आनन करने वालों के साथ आनन करो, और रोने वालों के साथ रोवो, आपस में एक सा मन रखो, अभिमानी न हो, परंतु दीनों के साथ संगती रखो, अपनी दृष्टी में बुद्धिमान न हो, बुराई के बदले किसी से बुराई न करो, जो बाते सब लोगो परंतु परमीश्वर के क्रोध को अवसर दो क्योंकि लिखा है बदला लेना मेरा काम है प्रभु कहता है मैं ही बदला लोंगा परंतु यदि तेरी बैरी भूका हो तो उसे खाना खिला यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला क्योंकि ऐसा करने से तू उसके सिर पर आग के अं लेवे के पुत्र गिर्शोन, कहात और मरारी, कहात के पुत्र अमराम, यिसहार, हेबरोन और उज्जियेल, अमराम की संतान हारून, मुसा और मरियम, हारून के पुत्र नादाब, अभिहू, इलियाजार और इत्तामार, इलियाजार से पिन्हास, पिन्हास से अभिशू, अभिशू से बुक्की, बुक्की से उज्जी, उज्जी से जर्हयाह, जर्हयाह से मरायोत, मरायोत से अमर्याह, अमर्याह से अहितूब, अहितूब से सादोक, सादोक से अहिमास, अहिमास से अजर्याह, अजर्याह से योहना और यहनान से अजरियाह उत्पन्न हुआ जो सुलिमान के यरुशले में बनाए हुए भवन में याजका काम करता था फिर अजरियाह से अमरियाह अमरियाह से यही तूब यही तूब से सादोक सादोक से शलुम शलुम से हिलिक्या हिलिक्या से अजरियाह अजरियाह से सरायाह स यहोज सादाक उत्पन्न हुआ और जब यहुआ यहुदा और यरूशलिम को नभुगाद नेसर के द्वारा बंदी बना करके ले गया तब यहोज सादाक भी बंदी हो कर गया लेवी के पुत्र गिर्शोम, कहात और मरारी और गिर्शोम के पुत्रों के नाम ये थे अर्थाद लिबनी और शीमी कहात के पुत्र अमराम, यिसहार, हिब्रोन और उजियेल मरारी के पुत्र महली और मूशी अपने अपने पीतरों के घरानों के अनुसार लेवियों के कुल ये हुए अर्थात गेर्शोन का पुत्र लिबनी हुआ लिबनी का यहत यहत का जिम्मा जिम्मा का यो आह का इदो का जेरह और जेरह का पुत्र यात्रे हुआ फिर कहात का पुत्र अमीनदाब हुआ, अमीनदाब का कोरह, कोरह का असीर, असीर का इलकाना, इलकाना का एबियासाब, एबियासाब का असीर, असीर का तहत, तहत का उरियेल, उरियेल का उजियाह और उजियाह का पुत्र शाउल हुआ, फिर इलकाना के पुत्र अमासे और अ और यरोहाम का पुत्र इलकाना हुआ, शमुएल के पुत्र उसका जेठा, योएल और दूसरा अभियाह, फिर मरारी का पुत्र महली, महली का लिबनी, लिबनी का शीमी, शीमी का उज्जा, उज्जा का शीमा, शीमा का हगियाह और अगियाह का पुत्र असायाह हुआ, फिर ज तब तक सुलेमान यरुशले में यौवा के भवन को बनवा न चुका तब तक वे मिलापवाले तंबु के निवास के सामने गाने के द्वारा सेवा करते थे और इस सेवा में नियम के अनुसार उपस्तित हुआ करते थे जो अपने अपने पुत्रों समित उपस्तित हुआ करत खतने थे वे यहैं अरफात कहातियों में से हेमान गय जो योहल का पुतर था और योवल शमुल का शमुल colors का इनकानों य्रूहाम का योहाम इल्लनिः का इलियल तोह का, तोह सूप का, सूप इलकाना का, इलकाना महत का, महत अमासे का, अमासे इलकाना का, इलकाना योएल का, योएल अजरियाह का, अजरियाह जपनिया का, सपनियाह तहत का, तहत असीर का, असीर अबियासाप का, अबियासाप कोरह का, कोरह यिसहार का, यिसहार कहा का कहत लेवी का और लेवी इसराइल का पुत्र था और उसका भाई असाप जो उसके दाइने खड़ा हुआ करता था वह बेरेक्या का पुत्र था और बेरेक्या शीमा का शीमा मिकायल का मिकायल बासा यह का बासा यह मलिक्या का मलिक्या एतनी का एतनी जेरह का जेरह अदायाह अधायाह एतान का एतान जिम्मा का जिम्मा शीमी का शीमी यहत का यहत गिर्शोम का गिर्शोम लेवी का पुत्र था बाई और उनके भाई मरारी खड़े होते थे अर्थात एताव जो कीशी का पुत्र था और कीशी अबदी का अबदी मलुक का मलुक हजबियाह का हजबियाह अमस्या का अमस्याह हिलिक्या का हिलिक्या अमसी का अमसी बानी का बानी शेमेर का शेमेर महली का महली मूशी का मूशी मरारी का और मरारी लेवी का पुत्र था और इनके भाई जो लेविये थे वे परमेश्वर के भवन के निवास की सब प्रकार की सेवा के लिए अरपन किये हुए थे परन्तु हारुन और उसके पुत्र होमबली की वेदी और धूप की वेदी दोनों पर बलिदान चढ़ाते और परम पवित्र स्थान का सब काम करते और इस्राइलियों के लिए प्राश्चित करते थे जैसे के परमेश्वर के दास मोसा ने आग्याए दी थी हारुन के वन्ष में ये हुए अरथात उसका पुत्र इलियाजार हुआ और इलियाजार का पिनहास पिनहास का अभीशू, अभीशू का बुक्की, बुक्की का उजी, उजी का जर्याह, जर्याह का मरायोत, मरायोत का अमर्याह, अमर्याह का अहितूप, अहितूप का सादोक और सादोक का अहिमास पुत्र हुआ उनके भागों में उनके चावनियों के अनुसार उनके बस्तियां ये हैं अर्थात कहात के कुलों में से पहली चिठी जो हारुन की संतान के नाम पर निकली अर्थात चारों और के चरगाहों समेत यहुदा देश का हिब्रोन उन्हें मिला परंतो उस नगर के खेत और गाव य पुन्य के पुत्र कालेप को दिये गए हारुन की संतान को शरण नगर हिब्रोन और चरगाहों समेत लिबना और यतीर और अपने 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 चरगाहों समेत एश्तमों अपने अपने चरगाहों समेत हिलेन और दबरी आशान और बेच शेमेश और बीनियामीन के गोत्र मे से अपने अपने चरगावों समेत गेबा अलेमेत और अनातोत दिये गए sık से गरानों के सब नगर 13 थे से तब 16 कहातियों कि गोंत्र के कुल मनशे के आदेाल में से चिठ्ठी डाल कर 10 नगर दिये गए मधाना जाया क Viel Minskin अनुसार उन्हें रूबेन गाद और जबुलून के गोत्रों में से चिठ्ठी डाल कर बारह नगर दिये गए। शरण नगर था फिर गेजेर, योकमाम, बेथोरोन, अयालोन और गत्री मोन और मनशे के आधे गोत्र में से अपने अपने चरगाहों समेत आनेर और बीलाम शेश कहातियों के कुलों को मिले। और आनेम और आशेर के गोत्र में से अपने अपने चरगाहों समेत अपने अपने चरगाहों समेत गलील का केदेश, हम्मोन और किर्यातेम मिले। फिर शेश लेवियों और थात मरारियों को जबुलून के गोत्रों में से तो अपने अपने चरगाहों समेत शिमोन और ताबोर और यरिहों के पास की यर्दन नदी के पूर्व और रूबेन के गोत्र में से तो अपने अपने चरगाहों समेत जंगल का बेसेर, यहसा, कदे मोत और मेपाता और गाद की गोत्र में से अपने अपने चरगाहों समेत गिलात का रामोत महनें हिशो बोन और याजेर दिये गए